Hallelujah, praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सब बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है हमारे इस YouTube channel yahowa shalom TV पर। आज हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। आज का ये सामर्थ्य वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखा गया है और हमारा ये विश्वास है कि आज का ये वचन आपके जीवन में बड़े बदलाव के लेकर आएगा। आज का सामर्थ्य वचन, परमेश्वर के वचन को व्यक्तिगत रूप से ले। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन इज़रा चार अध्याय उसके चार वचन में लिखा है, तब उस देश के लोग यहूदियों को निराश करने और उन्हें डराकर मंदिर बनाने में रुकावट डालने लगे। मेरे प्रियो, जब यीशु मसीह ने अपनी चंगाई की सेवकाई को शुरू किया तो उस जगह के सभी अंधे चंगे नहीं हुए थे। वहाँ बहुत से अंधे लंगड़े सड़कों पर भीख मांगते थे, लेकिन सिर्फ उनमें से एक अंधा था जिसका नाम बरतिमाई था। वह परमेश्वर को पुकारने लगा और वह लगातार पुकार रहा था। तो चेलों और लोगों ने उसे चुप करवाने की कोशिश की। तब पहले यीशु मसीह ने उसकी आवाज़ को अनसुना किया। फिर जब उसने यीशु मसीह को पुकारना नहीं छोड़ा तो यीशु मसीह ने उसे अपने पास बुलाया और चंगा किया। आप सोच कर देखें, वहाँ हर बीमार या अंधा चंगा नहीं हुआ। तो इसका मतलब ये नहीं है कि परमेश्वर की इच्छा नहीं है हर एक बीमार को चंगा करने की। बाइबल का वचन कहता है कि परमेश्वर का वचन व्यक्तिगत रूप से है और उसे आपको व्यक्तिगत रूप से स्वीकार करना पड़ता है ताकि परमेश्वर आपके जीवन में व्यक्तिगत रूप में काम करे। अगर कुछ लोग चंगाई को प्राप्त नहीं कर पाए तो इसका मतलब वह नगर छुटकारे को प्राप्त नहीं कर पाया और कारण परमेश्वर नहीं थे। कारण ये था कि उन्होंने परमेश्वर के वचन का इनकार किया और उन्होंने अपने दिमाग का प्रयोग किया। जब आप इज़रा के बारे में पढ़ते हैं तो लिखा है कि जब परमेश्वर का घर बन रहा था तो लोग रुकावट डालने लगे। वकीलों को पैसा देकर अलग-अलग तरह की बातें बनाकर रुकावट डालने लगे और परमेश्वर के काम को रोकने लगे। उसके बाद फिर जब दो नबी हग्गै और इदो के पोते जकरिया ने नबूवत की तो परमेश्वर का भवन फिर से बनने लगा। मेरे प्रियो, परमेश्वर का ऐसा जन जो परमेश्वर की आत्मा से चलता था, जो परमेश्वर के जीवित दर्शन में चलता था, वहाँ परमेश्वर का काम फिर से शुरू हो गया। क्योंकि जैसे ही वह आत्मा में जीवित व्यक्ति से मिलते हैं और जैसे ही उनके जीवित शब्दों को सुनकर उसका पालन करते हैं तो वह काम फिर से बनना शुरू हो जाता है। वैसे ही जब आप जीवित चर्च में जीवित दास के साथ जुड़ते हैं तो आप छुटकारे को हासिल करते हैं।
इसका मतलब छुटकारा आपके हाथ में है। परमेश्वर ने सबके लिए नियम बनाया है, एक बाइबल की संरचना बनाई है ताकि आप परमेश्वर के वचन पर चल सके। एक बार जब मैं टीवी पर एक इंटरव्यू सुन रहा था तो उस इंटरव्यू में कोहली धोनी के बारे में बात कर रहा था कि धोनी मेरा कभी भी फ़ोन नहीं उठाता, सौ बार करता हूँ तो एक बार उठाता है, वह बहुत मुश्किल से मिलता है। महेंद्र सिंह धोनी जो भारत का कैप्टन रहा है, वह ऐसा पहला भारत का कप्तान रहा है जिसने सारी ट्रॉफियां जीती हैं, लेकिन वह हाथ में नहीं आता। वैसे ही अगर आप जीवित चर्च का हिस्सा हैं और आप जीवित परमेश्वर के दास के पीछे हैं तो वह आसानी से आपके हाथ में नहीं आएगा। ये एक अभिषिक्त की निशानी है, क्योंकि उनको चलाने वाला परमेश्वर है। जीवित चर्च एक खास अभिषेक के नीचे होती है और जब वहाँ परमेश्वर का आत्मा आपको छूता है, आप लोगों से अलग हो जाते हैं। इसीलिए मेरे प्रियो, आपको अपने छुटकारे के लिए मूल्य अदा करना होगा। अगर आप अपने रिश्तेदारों से, समाज से, सरपंच से डरते हैं तो आप छुटकारे के लिए नहीं बने, क्योंकि छुटकारा आपके पूरे जीवन को बदल देता है, जो आपकी पीढ़ियों को बदलता है, आर्थिक रीति को बदलता है, तब आप आशीषित होते हैं। आमीन। प्रार्थना। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ और प्रार्थना करती हूँ कि परमेश्वर, मैं एक जीवित चर्च के साथ और अभिषिक्त दास के साथ जुड़ने पाऊँ और अपने छुटकारे को लेने पाऊँ। आप मुझे अनुग्रह दें। प्रभु यीशु मसीह के सामर्थी नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के सामर्थी वचन के द्वारा परमेश्वर आप सबको आशीषित करे। सबको जय मसीह की।